Hello friends, welcome to my channel Manisha के किचन में आपका स्वागत है। आज हम मिर्ची आलू फिलिंग वड़े बनाएँगे। ये जोधपुर, जयपुर में बहुत फेमस हैं। ये वहाँ की स्पेशल है डिश। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये मिर्ची है, उनको चीरे लगा के नमक और आमचूर भर के एक घंटे के लिए हमको रखना है। उसके बाद दूसरी साइड हमको आलू बॉयल कर देने हैं। आलू को अच्छे से बॉयल करके उसके बाद उनके छिलके रिमूव करके और हमको उनकी फिलिंग तैयार करनी है। तो आइए देख लेते हैं। इस तरीके से पूरे आलू हमको निकाल के छिलके रिमूव करने हैं। उसके बाद मैश करके इस तरीके से पूरा हमको फिलिंग तैयार करना है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से पूरा फिलिंग को तैयार करने के बाद हमको कढ़ाई रखनी है। कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और उसके बाद हम उसमें पहले डालेंगे हल्दी। ऑयल टू स्पून के आसपास हमको डालना है, ज़्यादा ऑयलिंग नहीं डालनी है हमको, क्योंकि भजिए ऑलरेडी ऑयल में हम फ्राई करेंगे, इसलिए उसके बाद हम आलू की फिलिंग को उसमें डाल देंगे। आलू की फिलिंग को अच्छे से डालने के बाद हम उसमें नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। नमक ऐड करने के बाद हम उसमें थोड़ी सी मिर्ची डालेंगे। मिर्ची डालने के बाद हम उसमें थोड़ी सी शुगर ऐड करेंगे। शुगर ऐड करने के बाद हम उसमें धनिया ऐड करेंगे। धनिया अच्छे से वॉश करके हमने रखा हुआ है। धनिया ऐड करने के बाद हम उसमें ऐड करने वाले हैं लेमन जूस। देखिए फ्रेंड्स, लेमन जूस ऐड करेंगे। आधा लेमन मैंने निकाल के उसमें जूस हमने डाल दिया है। कुछ खट्टा मीठा सा स्वाद आ जाएगा इसमें। फिलिंग बहुत ही बढ़िया और टेस्टी होती है ये मिर्ची वड़ा की। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से पूरा सा अच्छे से मिक्सअप करना है। दूसरी साइड हम मिर्ची जो हमने तैयार करके आमचूर और नमक वाली रखी हुई है, उसको हम पूरा वॉश करेंगे। पूरा वॉश करेंगे और थोड़ा नमक और आमचूर को हम अच्छे से निकाल लेंगे। एक घंटा हमने एक डेढ़ घंटा रखा हुआ है तो अच्छे से तैयार हो गई होगी हमारी मिर्ची। ये हमने बेसन और खाने की सोडा देखिए और दूसरे साइड नमक। आइए आगे स्टार्ट करते हैं। बेसन हमने निकाला है, देखिए ये बेसन के बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार, अपने हिसाब से आप ऐड कीजिए। उसके बाद हम पानी ऐड करेंगे। ये हमको थोड़ा सा डार्क बनाना है बेसन का गोल, जैसे भजिए पे अच्छे से फिलअप अच्छे से चढ़ जाए, अच्छे से फिलअप हो जाए।
बहुत ही ढीला नहीं करना है, थोड़ा टाइट करना है। देखिए, अब हम इसमें सोडा ऐड करेंगे, आधा स्पून सोडा ऐड करके अच्छे से हम इसको फेंट लेंगे ताकि हमारा भजिया बहुत ही स्वादिष्ट बने। देखिए फ्रेंड्स, गोल तैयार हो चुका है। इधर हमारी मिर्ची भी आ चुकी है, इधर हमारी फिलिंग भी तैयार है। अब हम कढ़ाई रखेंगे और ऑयल डाल देंगे। ऑयल डालने के बाद हम उसमें अपनी मिर्ची अच्छे से फ्राई कर देंगे पहले। देखिए इस तरीके से मिर्ची फ्राई करके हम फिर उसको बाहर निकाल देंगे। देखिए अब ये फिलिंग हम इसमें ऐसे भर देंगे और मिर्ची वड़ा इस तरीके से फिर ऊपर से बेसन का गोल हम लगा लेंगे और अच्छे से हम इसे फ्राई करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, देखिए फ्राई होने के लिए हमने डाल दिया है। पहले थोड़ा सा फास्ट, उसके बाद स्लो आंच पे अच्छे से पूरा बेसन को हमको पकाना है। भजिया बहुत ही टेस्टी बनता है। देखिए फ्रेंड्स, ये अभी हम इसको पीसेस करके और खाने के लिए रेडी कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.